तो भैया रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर यानी कि Rcb के फैंस को इंतजार है उनके पहले खिताब का, लेकिन फिलहाल में तो उनका इंतजार है ipl 2025 के मेगा ऑक्शन का, क्योंकि जब मेगा ऑक्शन आएगा तो उससे पहले सभी टीमें अपने पांच-पांच खिलाड़ियों को रिटेन करेंगी, जिसमें Rcb के फैंस जानना चाहते हैं कि उनके पांच रिटेन खिलाड़ी कौन से होंगे। तो टेंशन मत लीजिए, आप एकदम सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि कौन होंगे Rcb के पांच रिटेन खिलाड़ी। और सबसे बड़ी बात यह है कि पांचवा जो खिलाड़ी है उसके लिए Rcb के मन में थोड़ा डाउट हो सकता है, क्योंकि पांचवें खिलाड़ी के लिए इनके पास तीन ऑप्शन है और इन तीनों में से हम सबसे बेस्ट ऑप्शन आपको चूज करके बताएंगे। तो वीडियो इंटरेस्टिंग है, बस आप वीडियो को एंड तक देखिए और सब हम पर छोड़ दीजिए। और उससे पहले अगर आपने अभी तक Telegram पे ज्वाइन नहीं किया है तो क्या कर रहे हो? ipl के फैन और Telegram पे ज्वाइन नहीं किया यार, अभी जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर डायरेक्ट आप सर्च कर लीजिए, वहां पे ज्वाइन कर लीजिए। आपको बहुत सारी खबरें हम हर रोज हर घंटे आपको प्रोवाइड करते रहते हैं। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और Rcb के टॉप फाइव रिटेन खिलाड़ियों के बारे में बात करें तो इस लिस्ट में सबसे पहले आएंगे एक ही खिलाड़ी जिनका नाम हर जुबान पे होता है, विराट कोहली, किंग कोहली। Rcb की टीम इनको रिटेन करने वाली है, जो कि इनके सबसे पहले रिटेन खिलाड़ी होंगे बिफोर मेगा ऑक्शन, और इनको सबसे बड़ी प्राइज मिलेगी मेगा ऑक्शन से पहले होने वाले रिटेंशन में। और अगर आपको इसका रीजन जानना है कि क्यों उनको सबसे बड़ी प्राइज मिलेगी, तब आप क्रिकेट के फैन नहीं है यार, ipl के फैन नहीं हो तुम। ऑफ कोर्स यार उनको ही सबसे बड़ी प्राइज मिलने वाली है, जो कि Rcb के सबसे बड़े खिलाड़ी है। मूविंग ऑन, दूसरे नंबर पे हो सकते हैं थोड़े शॉकिंग नेम कैमरन ग्रीन। अब आप सोचेंगे कैमरन ग्रीन ने एक साल ipl खेला है Rcb के लिए, फिर भी उनको दूसरे नंबर पे रिटेन क्यों किया जाएगा? वो इसलिए क्योंकि कैमरन ग्रीन एक बड़े खिलाड़ी हैं। कैमरन ग्रीन भी अपना वैल्यू जानते हैं, वो जानते हैं कि अगर वो मेगा ऑक्शन में गए तो बारह तेरह करोड़ तो उनको आराम से मिल जाएंगे। इवन Rcb ने उनको जब ट्रेड किया था तो सत्रह करोड़ के आसपास रकम दिए थे, और इस बार मेगा ऑक्शन में अगर बारह करोड़ उनको देने हो सेकेंड रिटेंशन के रूप में, तो Rcb की टीम एक बार भी नहीं सोचेगी और बारह करोड़ दे के एक तरह से सस्ते में ही कैमरन ग्रीन को अपनी टीम में रिटेन कर लेगी, अगर वो रिटेन होने चाहे तो। मुझे लगता है वो रिटेन होना चाहेंगे, Rcb में रहना चाहेंगे, और Rcb की टीम इनको सेकेंड खिलाड़ी के रूप में रिटेन करेगी, which is almost confirm. Moving on, third number पे आते हैं मोहम्मद सिराज। इनको तो आप जानते ही होंगे, जो कि Rcb के लिए पिछले कई समय से खेलते हुए आ रहे हैं। अब मैं यहाँ पे पूरी तरह से हॉनेस्टली बोलूं तो कुछ Rcb के फैंस होंगे, आप में से ही कुछ फैंस होंगे Rcb के, जो कि शायद मोहम्मद सिराज को उतना पसंद ना करते हों और अपनी टीम में देखना ना चाहते हों, लेकिन Rcb की टीम इनको हमेशा बैक करती है। उस समय बैक की थी जब दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में, सॉरी दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में इनको बहुत बुरी मार पड़ती थी, उस समय Rcb ने इनको बैक किया, और अब तो इंटरनेशनल क्रिकेट का एक्सपीरियंस इनको और बेहतर गेंदबाज बना चुका है, और इसी वजह से ये तीसरे इनके रिटेन खिलाड़ी होंगे, which is ऑलमोस्ट कंफर्म, और इसके ऊपर आप बिल्कुल भी डाउट मत कीजिएगा। चौथे नंबर पे आते हैं इंडियन बल्लेबाज रजत पाटीदार। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम के लिए IPL 2024 में एक बेहतरीन परफॉर्मेंस करने के बाद इनका जो कद है ये Rcb में बढ़ चुका है। स्पिन को इन्होंने क्या बुरी तरह से धोया IPL 2024 में। 180 190 के आसपास का इनका स्ट्राइक रेट था स्पिन गेंदबाजों के खिलाफ। कई सारे छक्के लगाए स्पिन गेंदबाजों को और उनकी धज्जियां उड़ा दी, चाहे वो कितना ही बड़ा स्पिन गेंदबाज क्यों ना हो। और Rcb की टीम इस बेहतरीन बल्लेबाज को, जो कि मिडिल ऑर्डर में इतनी खतरनाक बल्लेबाजी करता है, उनको कभी भी अपने हाथ से जाने नहीं देने वाली। और ये सस्ते में ही, यानी कि चौथे रिटेन खिलाड़ी इनके होंगे, जो कि एक स्टील डील हो सकता है। जिस तरह का फॉर्म रजत पाटीदार ने IPL 2024 में दिखाया उस हिसाब से, क्योंकि अगर ये मेगा ऑक्शन में जाते हैं तो अच्छी खासी रकम तो ये आराम से निकाल लेंगे, जिसकी वजह से Rcb की टीम इनको 100% है कि रिटेन करेगी। और last but not the least, पांचवें नंबर पे भाई कौन होगा, बहुत सारे कंफ्यूजन है। अगर हम लोग विदेशी ऑप्शन के तरफ देखें तो सबसे पहले इनके पास ऑप्शन है विल जैक्स, जिन्होंने IPL 2024 में इनके लिए अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन एक और बड़ा नाम है ग्लेन मैक्सवेल का। ये दो विदेशी ऑप्शन है Rcb के टीम के पास। एक इंडियन ऑप्शन भी है जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। विदेशी ऑप्शनों में देखें हम लोग तो विल जैक्स ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि इनके डिजर्विंग कैंडिडेट हैं रिटेन होने के लिए। IPL 2024 में अच्छा बल्लेबाजी इन्होंने किया, कुछ गेंदबाजी करके भी ये आपको दे सकते हैं। Rcb के टीम के साथ इनकी काफ़ी अच्छी बनी, उनके इन्वायरमेंट में ये ढल गए और Rcb के साथ ये खेलना भी चाहेंगे फ्यूचर में। इसी वजह से विल जैक जो है एक डिजर्विंग कैंडिडेट है पांचवें रिटेन खिलाड़ी के रूप में। दूसरी तरफ ग्लेन मैक्सवेल के बारे में बात करें तो ये एक मूडी प्लेयर है। हमें पता है कि ग्लेन मैक्सवेल किस तरह के खिलाड़ी है। सिचुएशन चाहे जैसा भी हो, ये आके अपने अपने अंदाज में ही बल्लेबाजी करेंगे। और इनके ऊपर पता है कौन सा कहावत फिट बैठता है, पता नहीं आपने सुना होगा या नहीं सुना, लेकिन मैंने सुना है कि बवासीर की जो बीमारी होती है ना, वो ना दिखाया जाता है ना बताया जाता है। तो कुछ उसी तरह का हाल Rcb के Rcb का है ग्लेन मैक्सवेल को लेके, क्योंकि Rcb की टीम इनको रिलीज नहीं करना चाहती है, लेकिन इनका परफॉर्मेंस IPL 2024 में इतना बुरा रहा कि ना चाहते हुए भी Rcb की टीम को इनको रिलीज करना पड़ेगा। इवन ये जानते हैं कि किस तरह के खिलाड़ी हैं, किस तरह की ये बल्लेबाजी करते हैं और कितने बड़े मैच विनर खिलाड़ी हैं, उसके बावजूद भी Rcb की टीम शायद इनको रिलीज कर दे और विल जैक्स को रिटेन कर ले, अगर विदेशी खिलाड़ी को ये रिटेन करना चाहते हैं तो। अगर इंडियन खिलाड़ी को रिटेन करना है Rcb को, तब ये जाएंगे यश दयाल के पीछे, जिन्होंने IPL 2024 में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया। अपनी गेंदबाजी से इन्होंने Rcb के फैंस का भी दिल जीता और इसी वजह से विदेशी नहीं तो इंडियन के पीछे जाइए और इंडियन होंगे तो वो यश दयाल हो सकते हैं। तो ये अब Rcb के ऊपर डिपेंड करता है कि वो विदेशी खिलाड़ी को रिटेन करना चाहते हैं या इंडियन खिलाड़ी को? हमें आप बता सकते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में कि पांचवा रिटेन खिलाड़ी किसे होना चाहिए, विल जैक्स को, ग्लेन मैक्सवेल को या फिर यश दयाल को। साथ ही अगर आपको Rcb के IPL 2025 के प्रोबेबल प्लेइंग 11 की वीडियो देखनी हो तो चैनल पे मिल जाएगी, जो कि ये वीडियो है। अगर आपको Rcb के प्रोबेबल स्क्वाड की वीडियो देखनी है तो मिल जाएगी, जो कि ये वीडियो है। और अगर आपको Rcb के टारगेट खिलाड़ी को वीडियो देखनी है तो वो भी मिल जाएगी, जो कि ये वीडियो है। और इसी तरह से हमने सभी टीमों के ऊपर वीडियो बनाई है, तो एक बार चैनल को विजिट कर लीजिए, काफी सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिलेगी देखने के लिए। सभी वीडियोस को देखिए, एंजॉय कीजिए और सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोस को आप सबसे पहले देख पाएं।